हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Giardia के डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट्स एंड प्रोविज़न यानी रोकथाम, जांच और उपचार। डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट यानी जो Giardia है उसकी जांच और उपचार हम कैसे कर सकते हैं देखते हैं। फर्स्ट है मल की जांच द्वारा पुटिकाओं की उपस्थिति सुनिश्चित की जाती है। तो मल की जांच करके हम ये सुनिश्चित करते हैं कि हमारी बॉडी में Giardia की सिस्ट फॉर्म प्रेजेंट है या नहीं है। आधुनिक जांच इम्यूनोफ्लोरोसिस टेक्निक से की जाती है। उसके बाद आती है हमारी उपचार की बात। इसके ट्रीटमेंट्स हम कैसे कर सकते हैं, तो उपचार के लिए हमें कई सारी औषधियाँ दी गई हैं। फर्स्ट है टिनिडाजोल, सेकंड है मेट्रोनिडाजोल, थर्ड है एल्बेंडाजोल क्लोरोक्विन, फोर्थ है एंटीवाइन। तो ये आपकी मेडिसिन्स के नेम हैं। इन सभी औषधियों का प्रयोग हम रिहाइड्रेशन सॉल्ट्स या सॉल्यूशन के साथ करते हैं। इसके बाद आता है कुछ एंटी हेलमिन्थ्स ड्रग्स के रूप में भी Giardia में प्रभावशाली हैं, मतलब जो ड्रग्स होते हैं वो भी Giardia में कुछ प्रभाव डालते हैं। तो आइए अब देखते हैं हम प्रोविज़न यानी रोकथाम। फर्स्ट है हमारा शौच के बाद साबुन से हाथ धोएं। सेकंड है खुले स्थानों पर मल त्याग ना करें। थर्ड है रोगी के बिस्तर व कपड़े अलग धोएं। फोर्थ है नगरों में सीवर लाइन पूर्ण विकसित होनी चाहिए, मतलब जो नगर होते हैं उनमें सीवर लाइन का बिछा होना ज़रूरी होता है। और ये सारे पॉइंट्स इतने इजी हैं कि समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और फ्रेंड्स इनके नोट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ लिंक मिल जाएगा, वहां आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट है सब्जियों व फलों को धोकर खाएं। उसके बाद आता है दूषित जल ना पिएं, साफ जल का ही प्रयोग करें। होप आपको डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट और प्रोविज़न के नोट्स समझ आए होंगे। अगर आपके फ्रेंड्स को इसकी ज़रूरत है तो वीडियो ज़रूर शेयर करें। Thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।